हेलो एवरीवन, ग्रीटिंग्स डियर, कैसे हैं बेटा आप सब? I hope you are all is well. तो आपकी वर्कशीट है बेटा शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की वर्कशीट नंबर आपकी थर्टी सिक्स। ये है बेटा आपकी सिक्स क्लास की विज्ञान की वर्कशीट है। विद्यार्थी को अपना नाम, अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखना है। वर्कशीट रहेगी हमारी चौबीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस की आपकी जो है वेडनेसडे बुधवार की वर्कशीट। तो आज हम पढ़ेंगे बेटा प्रकाश, छाया एवं परावर्तन, ठीक है। तो चलिए बेटा पढ़ना शुरू करते हैं। वर्कशीट शुरू करने से पहले बेटा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं दिया किया है तो नीचे जो है रेड बटन है उसको क्लिक करें ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन वर्कशीट टाइम से मिलती रहे। तो चलिए बेटा शुरू करते हैं। दीप्त पिंड। दीप्त पिंड क्या होते हैं बेटा? जो वस्तुएं सूर्य की तरह स्वयं का प्रकाश का उत्सर्जित करती हैं उन्हें क्या कहा जाता है? दीप्त पिंड कहा जाता है। जैसे कि सूर्य, टॉर्च और मोमबत्ती, ये क्या करती हैं? सूर्य की तरह ही स्वयं का प्रकाश उत्सर्जित करती हैं। आगे देखिए क्या दिया गया है, निम्नलिखित पदार्थों में से दीप्त व अदीप्त पदार्थों को अलग-अलग करके लिखिए। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम क्या लिखते हैं? दीप्त पदार्थ लिखते हैं। दीप्त कौन से होंगे बेटा? दीप्त होंगे हमारे मोमबत्ती, मोमबत्ती और जो है सूर्य और क्या होंगे बेटा? बल्ब। ये क्या होंगे हमारे? दीप्त होंगे। ओके, इसके बाद हम जो है अदीप्त लिखते हैं। अदीप्त कौन से होंगे बेटा? अदीप्त में हम सर्कल लगाएंगे पिंक कलर से। अदीप्त जो है हमारे कुर्सी, कलम और किताब, ये क्या होंगे हमारे? अदीप्त होंगे, ठीक है। क्योंकि हमने जो है पिंक में लगाए हैं अदीप्त, यहाँ पर हम लिख भी देते हैं कुर्सी, किताब और कलम, ये क्या हो गए बेटा हमारे? ये हमारे हो गए अदीप्त, ठीक है। आगे देखते हैं बेटा आगे क्या दिया गया है, वर्कशीट को आगे पढ़ते हैं। पारदर्शी पदार्थ व क्या होते हैं? पारदर्शी पदार्थ वह पदार्थ जो प्रकाश को अपने अंदर जाने देते हैं, जैसे कि पानी, कांच, इनमें से क्या होता है? प्रकाश आर पार चला जाता है। पारभासी पदार्थ कौन से होते हैं? वह पदार्थ जो प्रकाश को पूरी तरह से अपने अंदर जाने नहीं देते, जैसे कि चिकना कागज। चिकना कागज क्या होता है बेटा? उसके अंदर से प्रकाश जो है बिल्कुल भी नहीं गुजर सकता। आप किसी भी जो है पेपर पर ऑयल लगाकर देखिए, फिर उसमें से जैसे कि टॉर्च जलाकर या आप लाइट बल्ब के आगे रखकर देखिए, उसमें से प्रकाश बिल्कुल नहीं जाएगा। इसके बाद होते हैं बेटा अपारदर्शी पदार्थ। तीन तरह के होते हैं, एक पारदर्शी होता है, दूसरा होता है पारभासी और तीसरा होता है अपारदर्शी। अपारदर्शी क्या होता है बेटा? वे पदार्थ जो प्रकाश को अपने अंदर से होकर नहीं जाने देते, जैसे कि दीवार, ठीक है, ये जो है अपने अंदर से बिल्कुल भी प्रकाश को नहीं जाने देते, तो ये होते हैं अपारदर्शी। आगे देखिए क्या दिया गया है, पारदर्शी और पारभासी पदार्थों में अंतर बताइए, प्रत्येक का उदाहरण भी लिखिए। तो पारदर्शी और पारभासी, देखिए बेटा क्वेश्चन नंबर टू का आपका आंसर हो जाएगा पारदर्शी और पारभासी। यहाँ से जो है आप इसका आंसर इतना आप लिखेंगे, पारदर्शी लिख देंगे क्या होता है उसके उदाहरण, पारभासी लिखेंगे और उसका उदाहरण, ठीक है।
आगे देखते हैं बेटा, आगे क्या दिया गया है कि छाया छाया जब प्रकाश की किरण को किसी अपारदर्शी वस्तु द्वारा रोक लिया जाता है तो एक गहरा काला धब्बा बनता है। छाया यानी कि जब प्रकाश की किरण को किसी अपारदर्शी वस्तु द्वारा रोक लिया जाता है, जैसे कि क्या बनता है, गहरा धब्बा, जैसे कि क्या होती है वो परछाई। छाया क्या होती है बेटा, परछाई। आप लाइट के आगे खड़े होंगे तो जो है क्या होगी, आगे की तरफ आपकी परछाई बन जाएगी। आपने देखा होगा धूप होती है जब पेड़ों के नीचे छाया बन जाती है, तो क्या होता है, चलिए देखते हैं। प्रश्न अब है प्रश्न, प्रश्न नंबर तीन क्या है बेटा हमारा, क्या आप अपनी छाया किसी अंधेरे कमरे में देख पाते हैं? तो हम यहाँ लिखेंगे नहीं, नहीं, यह संभव नहीं है। हम लिखेंगे यह संभव नहीं है, नहीं है, क्योंकि किसी भी चीज़ को देखने के लिए प्रकाश की ज़रूरत होती है। यहाँ पर हम लिखेंगे नहीं, यह संभव नहीं है क्योंकि, क्योंकि किसी, किसी भी चीज़ को देखने के लिए, देखने के लिए प्रकाश की ज़रूरत होती है, प्रकाश की ज़रूरत होती है। तो इसका आंसर हम लिखेंगे बेटा, देखिए यहाँ पर जो है हम लिखेंगे नहीं, यह संभव नहीं है क्योंकि किसी भी चीज़ को देखने के लिए प्रकाश की ज़रूरत होती है। ठीक है बेटा, आगे देखते हैं सेकंड क्या है हमारा, क्या आप छाया को देख पाते हैं जब कमरे में प्रकाश तो हो पर कोई अपारदर्शी पदार्थ नहीं हो? तो हम यहाँ लिखेंगे नहीं, क्योंकि जब कोई अपारदर्शी वस्तु इसे रोकती है तो उस वस्तु की छाया तभी बनती है। तो हम यहाँ लिखेंगे नहीं, नहीं, हम जो है नहीं, छाया को नहीं देख सकते जब कमरे में जो है नहीं, जब कोई अपारदर्शी वस्तु होती है, जब कोई अपारदर्शी, अपारदर्शी वस्तु प्रकाश को रोकती है, प्रकाश को रोकती है, रोकती है तो उस वस्तु की छाया बनती है, तो उस वस्तु की, की छाया बनती है। ठीक है बेटा, हम यहाँ पर लिखेंगे नहीं, जब कोई अपारदर्शी वस्तु प्रकाश को रोकती है तो उस वस्तु की छाया बनती है, ठीक है। आगे देखते हैं बेटा क्या दिया गया है। सी क्या कहता है? सी है छाया को देखने के लिए हमें किन चीज़ों की आवश्यकता होती है। तो छाया को देखने के लिए हमें एक तो अपारदर्शी वस्तुओं की आवश्यकता होती है जिसमें से प्रकाश नहीं गुजर सकता, हम लिखेंगे अपारदर्शी वस्तु, और दूसरा लिखेंगे हम प्रकाश की आवश्यकता होती है। इन दो चीज़ों की आवश्यकता होती है, ठीक है बेटा। तो यहाँ पर होती है आपकी वर्कशीट कंप्लीट। आई होप आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू बेटा, थैंक्स फॉर वॉचिंग।